Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये पैटर्न हमारा ब्लैक कलर की sweater के लिए है। ये देखिए, बन के देखिए, बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और video को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब देखिए बॉर्डर के बाद फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो को देखिए, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारे पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो को हम फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से फोर्थ रो को हम सेकंड रो की तरफ़ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये हमारा एक्स्ट्रा फंदा है। अब देखिए नेक्स्ट हमारा चार फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए चार फंदों में से हमने तीन फंदे सीधे बुन लेने, एक, दो, तीन, ये तीन फंदे हमने सीधे बुन दिए। अब देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको हम ऐसे स्लिप करेंगे और देखिए इसको हम चार बार खोल लेंगे ऐसे, एक, दो, तीन और चार। ये चार बार हमने इस फंदे को खोल लेना है। और देखिए जो ये फंदा है इसको हम ऐसे बुन लेंगे, ये खोले हुए धागे और ये फंदा, इनको हमें एक साथ बुन लेना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से इसको बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस चार फंदों में रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको हमने ऐसे स्लिप कर लेना है और इसको हम चार बार खोल लेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब इस चार बार हमने इस फंदे को खोल दिया और फिर इसके बाद इस फंदे को ऐसे बुन लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए। फिर नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, चौथे नंबर के फंदे को स्लिप करेंगे और इसको चार बार खोलेंगे, एक, दो, तीन और चार। अब ये चार बार खोलने के बाद देखिए इस फंदे को बुन लेंगे इन धागों के सहित। ये देखिए एक साथ हमने बुन दिया। फिर तीन फंदे सीधे, सेम प्रोसेस रिपीट होगा। तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, एक फंदे को हम चार बार खोलेंगे, फिर देखिए खोले हुए धागे और इस फंदे को एक साथ बुन लेंगे इस तरीके से। ये देखिए फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा।
और लास्ट का फंदा ऐसे ही उतार लेंगे बिना बुने। ये देखिए, अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब बैक साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने सेवन्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने एट्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। फ्रंट साइड से देखिए नाइन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने नाइन्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से टेंथ रो। अब टेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने टेंथ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो। अब इलेवेंथ रो में हमारा पैटर्न शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है और नेक्स्ट हमने एक फंदा सीधा बुन लेना है। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसमें हमारा पैटर्न आएगा, तो इसको हम ऐसे स्लिप करेंगे और देखिए एक, दो, तीन और चार, चार बार हम इस फंदे को खोल लेंगे। चार बार इस फंदे को खोल लेना है और देखिए जो ये खोला हुआ फंदे, खोले हुए धागे हैं और ये फंदा है, इनको एक साथ बुन लेंगे इस तरीके से। ये देखिए फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको हम ऐसे स्लिप करेंगे और देखिए चार बार खोलेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये चार बार हमने इस फंदे को खोला। अब देखिए इस फंदे को और ये धागे, इनको एक साथ बुनेंगे। ये खोले हुए धागे और ये फंदा एक साथ बुन लेना है इस तरीके से। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होने लग गया। ये वाला पैटर्न हमारा यहाँ पे शिफ्ट हो गया। अब देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, चार बार खोलेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर देखिए इस फंदे को और ये खोला हुआ धागा, इनको एक साथ बुनेंगे इस तरीके से। देखिए ये। फिर देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। इस फंदे को स्लिप करेंगे, इस फंदे को ऐसे चार बार खोल लेंगे और फिर एक साथ बुन लेंगे। इस फंदे को और इन धागों को एक साथ बुनेंगे इस तरीके से। देखिए ये। फिर तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और एक फंदे में हमारा पैटर्न आ जाएगा इस तरीके से। देखिए फिर इनको एक साथ बुनेंगे और फिर नेक्स्ट तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। ये देखिए तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए बैक साइड से ट्वेल्थ रो। अब ट्वेल्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने ट्वेल्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए, ये बैक साइड से हमारी ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो। अब थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। अब हम अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएँगे। थर्टीन रो को हम फ़र्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। बैक साइड से जो फोर्टीन रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएँगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.